Hello everyone, welcome to Evergreenstudy. तो आज की वीडियो के अंदर हम class 8 geography का चैप्टर नंबर 1 resources करने वाले हैं। तो resources का हिंदी में अर्थ होता है संसाधन, जिसका मतलब होता है कि एनीथिंग, कुछ भी जो चीज़ हमारी जो नीड होती है, हमारी जो ज़रूरत होती है, उसको सेटिस्फाई करे, मतलब उसको पूरी करे, उसे ही resources कहते हैं। तो अब हम अपने चैप्टर की ओर चलते हैं। तो सबसे पहले resources होते क्या हैं? Anything that has some utility, जैसे हम यूज़ करते हैं किसी चीज़ को, सेटिस्फाई our need, जो हमारी नीड होती है उसको पूरा करे, उसे ही रिसोर्स कहते हैं। जैसे कोई पानी है, मैं पानी पी रही हूँ फ़िलहाल, तो क्या है, अब पानी मेरा क्या है, रिसोर्स है, क्योंकि वो मेरी नीड है वो पूरी कर रहा है। एग्जाम्पल ऑफ resources, कुछ एग्जाम्पल है रिसोर्स के, जैसे बुक्स में आप पढ़ रहे हो तो क्या है, वो आपका एक रिसोर्स हो गया। स्टेशनरी मटेरियल जैसे पेन, कॉपी, बुक्स, ये सब कुछ क्या है, आपका रिसोर्स है। क्लोथ्स, आप क्लो-, क्लोथ्स हम पहनते हैं तो वो क्या है, एक रिसोर्स है। यू, यूटेंसिल्स, बर्तन वगैरह होते हैं, वो भी क्या है, एक रिसोर्स है। फर्नीचर का सामान हो गया, आपकी टीचर हो गई, आपके स्कूल्स हो गई, रिवर हो गई, वाटर हो गई, इलेक्ट्रिसिटी और बहुत सारी चीज़ जो आपकी नीड को पूरा करे वही क्या होती है, resources कहलाते हैं। हर एक जो रिसोर्स होता है उसकी वैल्यू होती है, नहीं तो रिसोर्स कै-, कैसे कहलाया जाएगा। जैसे पहले ह्यूमन बींग्स डेवलप नहीं हुए थे, मतलब ह्यूमन बींग्स नहीं थे, तो न-, नेचर में सब कुछ ऐसा ही पड़ा था, वो रिसोर्स था, वो नहीं था। जब तक ह्यूमन बींग्स ने उसे यूज़ करने नहीं लगे वो रिसोर्स नहीं कहलाएगा, क्योंकि जो चीज़ हमारी नीड को पूरा करे वही रिसोर्स कहलाया जाएगा। और रिसोर्स की क्या है, कीमत होती है। जैसे कि हमें पानी खरीदना है तो उसका भी क्या है, पैसा लगेगा हमें। वहीं जैसे हमने कपड़े खरीदने हैं, वो क्या है, एक रिसोर्स है, उसकी क्या है, वैल्यू है, उसे हमें पैसों के द्वारा हमने खरीदा है कुछ ना कुछ दे के। वहीं हमने फर्नीचर को, हमारी बुक्स को, पेन को, ये सब कुछ क्या है, एक रिसोर्स है, क्योंकि हम इसकी वैल्यू दे के उसको खरीद रहे हैं, कुछ पैसे दे के हम इन चीज़ों को खरीद रहे हैं। ये सब क्या कहलाए जाते हैं, resources कहलाए जाते हैं। और हर एक रिसोर्स की क्या होती है, एक वैल्यू होती है, क्योंकि वो हमारी क्या है, हम यूटिलिटी कर रहे हैं, उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे वाटर हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गई, हमारी रिक्शा हो गई, वेजिटेबल्स हो गए। जैसे आपकी मम्मी है खाना बना रही है आपके लिए वेजिटेबल्स, उसके लिए क्या है, वेजिटेबल्स हैं, आ, आपकी मम्मी के लिए क्या होगी, वो रिसोर्स कहलाए जाएँगे। ये सब क्या है, resources होते हैं। A resource has some value, मैंने आपको बताया है कि हर एक रिसोर्स की क्या होती है, कुछ ना कुछ वैल्यू होती है। जैसे कि मैंने एक पेन खरीदे, पेन, पेंसिल, ड्राइंग मटेरियल खरीदा स्टेशनरी शॉप से, तो क्या है, वो रिसोर्स है। और उस रिसोर्स से क्या अपनी नीड कैसे सेटिस्फाई करोगे, जैसे कि आपने पेंटिंग बना दी, एक सीनरी बना दी, वो क्या कहलाई जाएगी, आपकी एक रिसोर्स कहलाया जाएगा, क्योंकि वो आपकी नीड थी कि पेन से आप एक ड्राइंग बनाओ, पेंसिल से बनाओ, एज योर विश किसी से बनाओ, आपकी क्या है, वो नीड को पूरी करी है किसने, पेन पेंसिल ने। वो पेन पेंसिल आपसे क्या कहलाए जाएँगे, वो एक रिसोर्स कहलाए जाएँगे। तो मुझे यकीन है अब आपको रिसोर्स अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि resources होते क्या हैं।
ह्यूमन बींग्स हैं जो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं रिसोर्स के ऊपर, क्योंकि मैंने बताया जब ह्यूमन बींग्स डेवलप ही नहीं हुए थे, वो सामान को यूज़ ही नहीं कर रहे थे, नेचर में सब कुछ ऐसे ही पड़ा था। तो क्या ह्यूमन बींग्स उन चीज़ों को यूज़ करने लगे। ये जैसे पानी देख कर उन्होंने पानी पीना स्टार्ट करा, अच्छा ये पानी होता है, उन्होंने आइडिया लगाया पीने का। वैसे आग का, ये सब क्या नॉलेज वगैरह वो क्या इन्वेंशन करने करते रहते हैं, जैसे बल्ब का इन्वेंशन हुआ, तो ये सब क्या है, एक ह्यूमन बींग्स अपना आइडिया लगाते हैं, अपनी नॉलेज लगाते हैं, अपनी स्किल्स लगाते हैं, जिनसे नए नए आविष्कार करते रहते हैं, नई नई टेक्नोलॉजी आती रहती है। सो, सबसे इम्पोर्टेंट रिसोर्स में कौन रोल प्ले करता है, इम्पोर्टेंट ह्यूमन बींग्स का होता है। तो ये होते हैं ह्यूमन बींग्स का एक बहुत बड़ा रोल होता है हमारे रिसोर्स में। जैसे कुछ सब्सटेंस है आपकी नॉलेज पे डिपेंड होते हैं, जैसे कि मेरे पास पेन है, मुझे लिखना नहीं आ रहा, वो मेरे लिए रिसोर्स कहलाया जाएगा? नहीं कहलाया जाएगा, क्योंकि मुझ मुझे तो उससे लिखा ही नहीं जा रहा है, तो वो रिसोर्स कहाँ से कहलाया जाएगा। यदि मेरे पास पेन है और मुझे अच्छी तरीके से लिखना भी आ रहा है तो वो क्या एक रिसोर्स है। और एक tech, technology, idea, knowledge, invention, discovery etcetera make एक सब्सटेंस रिसोर्स बना देते हैं किसी भी सब्सटेंस को। क्या नए नए इन्वेंशन होते रहे, पहले तो क्या है पेंसिल आप देखते थे पहले छोटी छोटी पेंसिल आती थी, क्या अब बड़ी बड़ी इलेक्ट्रिक पेंसिल भी आ रही हैं। तो ये क्या है नए नए इन्वेंशन हो रहे होते जा रहे हैं पेन के साथ, या फिर कोई भी सब्सटेंस ले लो आप। तो तो आप ये क्वेश्चन में आ सकता है कि पेन है वो एक रिसोर्स है, या फिर पेन को आप यूज़ करें वो एक रिसोर्स है, पेन को आप यूज़ करें वो एक रिसोर्स है। तो इन चीज़ों में आपको ध्यान रखना है। टाइप ऑफ resources, resources कितने प्रकार के होते हैं? resources तीन प्रकार के होते हैं। एक नेचर रिसोर्स जो हमें नेचर से मिलता है, नेचर से कैसे फ्री गिफ्ट होते हैं, भगवान ने हमें उन्हें फ्री दे रखा नेचर ने हमें, कि आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे पेड़ है, सोइल है हमारे, वाटर है, ये फ्री गिफ्ट है नेचर के, उन्होंने प्राकृतिक रूप से हमें दे रखा है तो हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। मैन मेड रिसोर्स जैसे कि हमने जैसे हमने वुड मिली, हमने अपना घर बना दिया, हमने अपनी आयरन मिले, हमने उससे टूल्स वगैरह बनाने लगे। वही ह्यूमन रिसोर्स क्या होता है, ह्यूमन रिसोर्स जैसे कि वो नेचर में तो ऐसे पड़ा है वुड, लेकिन हमने उसको यूज़ किया, अपनी स्किल अपनी नॉलेज लगा के, ये सब क्या कहलाए जाएंगे, ह्यूमन रिसोर्स। तो कितने टाइप्स के होते हैं resources? तीन प्रकार के होते हैं, नेचर resources, मैन मेड और ह्यूमन रिसोर्स। तो इन्हें अब अच्छी तरीके से देखते हैं। ने नेचुरल रिसोर्स किन्हें बोलते हैं? जो फ्री गिफ्ट होते हैं नेचर के। जैसे कि हमें पानी पड़ा है, हमने बिल्कुल भी इसमें कुछ मॉडिफाई नहीं किया, हमने वैसे ही पानी को डायरेक्ट पी लिया क्योंकि नेचर ने दे रखा है। वैसे पेड़ों से हमें ठंडी हवा लग रही है तो क्या है, हमें फ्री गिफ्ट है नेचर का, हमने यूज़ कर लिया। जो कि चीज़ हमें नेचर से मिलती है, जो कि हमें कुछ भी मॉडिफिकेशन नहीं करना पड़ता या थोड़ा बहुत करना पड़ता है, बिल्कुल थोड़ा, वो क्या कहलाए जाएंगे, नेचुरल रिसोर्स कहलाए जाएंगे। जैसे वाटर, सोइल, ये सब कुछ एग्जाम्पल है जो नेचुरल रिसोर्स के अंदर आते हैं।
Man made resources man made resource जैसे कि आयरन है। आयरन से हमने नेचुरली हमें आयरन मिल रहा है, हमने खोद के निकाल लिया है ज़मीन से। तो अभी क्या है, उस आयरन का हम क्या करेंगे? आयरन के टूल्स बनाएँगे। वो मैन मेड हो गए ना, मैन ने अपने हाथ से बनाए वो टूल्स। वहीं मैंने क्या अपने घर के लिए क्या अपना घर बनाया है वुड से, नेचुरल सब्सटेंस। तो नेचर से हमें कुछ चीज़ों को मॉडिफाई करके हम अच्छी तरीके से कुछ चीज़ बना रहे हैं, जैसे ब्रिज बना दिया ह्यूमन बींग्स ने। ये क्या कहलाए जाते हैं? ह्यूमन मेड रिसोर्स कहलाया। जैसे ब्रिज बना दिए, रोड्स बना दिए, ये ह्यूमन ही तो बना रहे हैं, जो कि हमें नेचुरल जो सब्सटेंस में, जैसे मिट्टी से हमने अपनी ज़मीन बना ली है, तो ये क्या है, ह्यूमन मेड रिसोर्स, क्योंकि ह्यूमन ही तो बना रहे हैं उन चीज़ों को। अब थर्ड है ह्यूमन रिसोर्स। ह्यूमन रिसोर्स क्या कहलाते हैं? जैसे कि हमारी एजुकेशन होती है और हेल्थ होती है। जैसे कि आ, मेरे अंदर एजुकेशन है बहुत सारी और हेल्थ है। हेल्थ आज के आज के उसमें ना हेल्थ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गई है, इसलिए एक ह्यूमन रिसोर्स के अंदर आती है। जैसे कि मैंने एजुकेशन ली, मैंने हेल्थ स्टडी वगैरह करी मैंने, तो इसे क्या एक ह्यूमन रिसोर्स कहलाया जाता है। और ह्यूमन रिसोर्स की बहुत ज़्यादा वैल्यू होती है। और एक सबसे बड़ा रोल कौन प्ले करता है? ह्यूमन ही करते हैं रिसोर्स के अंदर, नहीं तो सब कुछ ऐसा ही ना पड़ा रहेगा जो ह्यूमन बींग्स की नीड ही नहीं सेटिस्फाई होगी। अब तक हमने देखा है रिसोर्सेज तीन प्रकार के होते हैं, नेचर, ह्यूमन्स और ह्यूमन मेड। अब हम देखेंगे हम यूज़ कैसे करते हैं उनका एक्चुअल या पोटेंशियल। अब ओरिजिन कहाँ से होते हैं? बायोटिक होते हैं, एबायोटिक होते हैं। वो रिन्यूएबल कैसे हो सकते हैं? रिन्यूएबल रिसोर्स है, वो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स है। इन सबको अब अच्छी तरीके से देखेंगे। आपको यहाँ तो बिल्कुल नहीं समझ में आएगा, अब हम अब हम इन्हें धीरे धीरे देखेंगे जिससे कि आपको अच्छी तरीके से समझ आएंगे। सबसे पहले मैंने आपको बोला था कि जो हमारा एक्चुअल यूज़ कर रहे हैं हम किसी के, जैसे हमारा नया नया डेवलप हो रहा है, कभी पेन का हो रहा है, कभी पेंसिल का हो रहा है, तो ये क्या है, हम यूज़ कर रहे हैं, डेवलप हो रही है नई नई चीज़ें। तो ये डेवलपमेंट किस तरीके से हो रहा है, एक्चुअल और पोटेंशियल। डेवलपमेंट को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, एक होता है एक्चुअल, एक होता है पोटेंशियल। एक्चुअल का मतलब होता है एक्चुअल अब जो यूज़ कर रहे हैं, जैसे हम पेन ले रखा है हमने, अब क्या है, पेन का आविष्कार है, पेन से हम यूज़ कर रहे हैं। पोटेंशियल क्या है, जो कि हमें बिल्कुल पता ही नहीं है उनके बारे में, कि फ्यूचर जनरेशन में जाके पता चलेगा अच्छा ये भी होता है। तो ये जैसे कि पहले के समय में लोगों को ये नहीं पता था कि कोई विंड मिल भी होती है जिससे कि वो क्या है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, लेकिन अब के समय में यूज़ कर रहे हैं ना, तो उनके लिए वो क्या था, वो पोटेंशियल था। लेकिन आज के समय में वो क्या है, वो एक एक्चुअल रिसोर्स बन गया। तो इन्हें अच्छी तरीके से अब देखते हैं। एक्चुअल रिसोर्स उन्हें बोला जाता है जो कि क्या है, हम जिनकी क्वांटिटी है वो अब बहुत ज़्यादा है हमारे लिए, हम यूज़ करे जा रहे हैं उनको। जैसे कि हमें पता है कि वो इतनी मात्रा में उन्हें कैसे यूज़ करना है, ये सब क्या है एक्चुअल रिसोर्स के अंदर आता है। जैसे जर्मनी में हमें कोयला पता है, कि बहुत भरपूर मात्रा में हमें कैसे यूज़ करना है। वहीं महाराष्ट्र में डार्क सोइल मिलती है तो उसे हमें पता चलता है कि हमें कितना यूज़ करना है। ये सब क्या है, एक एक्चुअल रिसोर्स के अंदर आता है, जो कि अब फ़िलहाल हम यूज़ कर रहे हैं जिनको। जैसे अब मैं पेन का यूज़ कर रही हूँ तो वो क्या है, एक पेन क्या है, मेरा एक एक्चुअल रिसोर्स कहलाया जाएगा। क्या कहलाया जाएगा? एक्चुअल रिसोर्स कहलाया जाएगा, जो मैं अब यूज़ कर रही हूँ। अब पोटेंशियल रिसोर्स किन्हें बोला जाता है? पोटेंशियल रिसोर्स उन्हें बोला जाता है कि हमें पता ही नहीं है उनके बारे में कि वो कैसे यूज़ करने हैं, या फिर हमें पता है लेकिन हमने क्या है उसको संभाल के रख रखा है फ्यूचर जनरेशन के लिए। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि विंड मिल के बारे में कि टू हंड्रेड ईयर एगो तो उनको नहीं पता था विंड मिल होती है जिससे कि लोग क्या इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, करते हैं ना, जो पंखा होता है ऐसे और विंड होती है और इससे हवा तेज़ चलती है जिससे कि हमें इलेक्ट्रिसिटी मिलती है। तो क्या होता है उनके लिए तो वो क्या था एक पोटेंशियल रिसोर्स है, लेकिन आज के समय में हम उनको एक्चुअल यूज़ कर रहे हैं तो वो क्या है कहलाया जाएगा, एक रिसोर्स कहलाया जाएगा, एक एक्चुअल रिसोर्स कहलाया जाएगा, लेकिन उनके लिए वो पोटेंशियल था। तो उसी प्रकार से हमें लद्दाख में ना यूरेनियम का पता है हमें कैसे यूज़ करना है, हमें पता है कि यूरेनियम है लेकिन हमें पता ही नहीं है उसका यूज़ कैसे करना है, किस सब्सटेंस में यूरेनियम डाल डलेगा, किसमें नहीं डलेगा, इसके बारे में पता ही नहीं है। तो वो क्या है एक पोटेंशियल रिसोर्स है कि हमें अब के अब हमें पता ही नहीं है उनके बारे में कि कैसे यूज़ करना है, आने वाले समय में हम यूज़ करना सीख जाएंगे उसको। उसी प्रकार जैसे ट्रीज़ हैं, लाखों करोड़ों ट्रीज़ हमारे देश के अंदर, हम ये तो नहीं हम एक्चुअल अभी यूज़ कर रहे हैं सभी को नहीं कर रहे ना, वो पोटेंशियल है आने वाले समय के लिए, वो फ्यूचर जनरेशन भी यूज़ कर सकती है उन्हें, तो क्या एक पोटेंशियल रिसोर्स है। एयर क्या एक पोटेंशियल रिसोर्स है क्योंकि हम उसको आने वाले समय में भी कर रहे हैं, एक्चुअल भी कर रहे हैं। ये सब पोटेंशियल रिसोर्स कहलाए जाते हैं। ओरिजिन कहाँ से कहाँ से हुआ है? ए बायोटिक नॉन लिविंग से हुआ है या लिविंग थिंग से हुआ है? ए बायोटिक होता है नॉन लिविंग, ए मतलब नहीं, बायो मतलब होता है सांस जो ले सकते हैं, तो ए बायोटिक क्या होता है जो नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं, जो सांस नहीं ले सकते। बायो क्या होता है लिविंग, जो लिविंग थिंग्स होते हैं। तो अब इनका ओरिजिन कहाँ से होता है ये देखते हैं। Abiotic resource are non living things while biotic resource are living. मैंने बताया ए मतलब नहीं, नॉन लिविंग थिंग्स, बायो मतलब लिविंग थिंग्स। जैसे सोइल हमारी रॉक्स मिनरल्स है, ये एबायोटिक है, ये हमें क्या है आ, क्या कैसे मिल रहे हैं, नॉन नॉन लिविंग थिंग्स है वैसे मिल रहे हैं हमें। बट बायोटिक रिसोर्स की नहीं बोलते, जैसे प्लांट एनिमल्स, क्योंकि प्लांट भी सांस ले सकते हैं और एनिमल्स भी ले सकते हैं, तो ये बायोटिक रिसोर्स है, तो उनसे क्या है, प्लांट से क्या है बहुत सारे रिसोर्स मिल रहे हैं हमें, खाने का सब्सटेंस मिल रहा है, तो ये क्या ओरिजिन कहाँ से हुआ उसी का। और एनिमल से हमें क्या मिल रहा है, जैसे एनिमल के प्रोडक्ट होते हैं, मिल्क होता है, घी होता है, ये सब कुछ क्या है एक बायोटिक रिसोर्स के अंदर आता है। तो इनका जन्म कहाँ से हुआ है ये भी इस पर डिपेंड करते हैं हमारे resources.
On the basic of distribution, distribute कैसे किए गए हैं? जैसे आप ये देखोगे हर जगह तो हमें क्या है, कोयला नहीं मिलता। जैसे कि आप इंडिया में देखो कि हर जगह मिलता है, जैसे कि हमारे दिल्ली में मिलता है, हर उत्तराखंड में मिलता है, कश्मीर में मिलता है, ऐसे तो नहीं मिलता। अरे हर एक पर्टिकुलर जगह है वहाँ पर मिलता है। वहीं आप देख लो सऊदी अरेबिया में तो बहुत ज़्यादा तेल है, बट हमारे इंडिया में देखो तो बिल्कुल मिनिमम, बिल्कुल कम से कम है। तो ये क्या है, एक अलग अलग में डिस्ट्रीब्यूट देखने को मिलता है। क्यों देखने को मिलता है? क्योंकि हमारे जो क्लाइमेट होते हैं इस पे डिपेंड होते हैं कि हमारा क्लाइमेट कहाँ पर अच्छा है कहाँ पर नहीं। हमारे एल्टीट्यूड पे डिपेंड करते हैं। एल्टीट्यूड क्या होता है, आप जितने ऊपर जाओगे उतना एल्टीट्यूड होता जाएगा। एल्टीट्यूड होता है हाई, जितना तुम हाई लेवल पे रहोगे उतना तुम्हें वो सब्सटेंस मिलेगा, जितने तुम नीचे रहोगे उतना तुम्हें नहीं। ये मत सोचना कि हम हिमालय पे जाएँगे तो हमें सब कुछ मिल जाएगा, ऐसे नहीं। जैसे हिमालय पे हमें क्या है, नॉर्मल क्या है, प्राकृतिक रूप से कोई चीज़ें मिल सकती है, बट तुम ज़मीन के नीचे देखोगे तो बहुत क्या है वैसे सब्सटेंस मिलेंगे, जैसे आयरन मिल सकता है, कोयला मिल सकता है, इस पे डिपेंड होते हैं हमारे। डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है, जैसे यूबिक्यूटस और लोकलाइज। यूबिक्यूटस होता है जैसे नॉर्मली एयर हमारी हर जगह मिलती है हमें, ये क्या होता है, यूबिटिकस होता है। लोकल जगह मिलता है, जैसे कि कॉपर हमें कहीं एक पर्टिकुलर जगह पे मिल रहा है खाली, वहीं हमें ब्लैक का डार्क सॉइल हमें कहाँ मिल रहा है, महाराष्ट्र में मिल रहा है, तो एक पर्टिकुलर जगह है वहाँ पर मिल रहा है, एक लोकल जगह पर मिल रहा है। यूबिक्यूटस क्या होता है, जो कि हर जगह में मिलता है, जैसे एयर, हमारी सोइल हर जगह मिलती है हमें, और हमें सांस हर जगह मिल सकती है। तो ये क्या है, एक यूबिक्यूटस रिसोर्स होता है, लोकलाइज होता है, बस एक, एक पर्टिकुलर जगह पे ही मिल रहा है। जैसे हमें आई कॉपर है एक पर्टिकुलर जगह पे मिल रही है, आयरन हमें एक हर जगह नहीं मिल रहा ना, आयरन हमें। On the basic of stock, मैं बोल दूँ मेरे पास इतना सारा स्टॉक है बुक्स का, तो ये क्या है, उन पे डिपेंड होता है हमारे स्टॉक्स पर। जैसे रिसोर्स है हमारे रिन्यूएबल है कि दोबारा रिन्यू हो सकते हैं, दोबारा दोबारा आ सकते हैं। और नॉन रिन्यूएबल मतलब कि एक बार हमने यूज़ कर लिया उसको तो सालों लगेंगे बनने में, मिलियन ऑफ ईयर्स लगेंगे। तो ये क्या होता है, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स क्या होता है, जैसे कि हमने एक बार यूज़ कर लिया और दोबारा नहीं आ सकता। जैसे रिन्यूएबल होता है, री मतलब दोबारा, न्यू मतलब न्यू हो सकता है। रिन्यूएबल रिसोर्स कहलाया जाता है जो कि हम दोबारा दोबारा क्या है, क्विकली क्विकली, जैसे कि हमने सोलर पैनल लगाया, धूप लगी हमें इलेक्ट्रिसिटी मिल गई, ये क्या है, एक रिन्यूएबल रिसोर्स का है। जैसे बायो फ्यूल होता है, बायो फ्यूल जैसे गोबर गैस बोलते हैं इसे हिंदी में, वैसे इंग्लिश में भी बोलते हैं। गोबर गैस क्या होता है, हमें क्या है, वेस्ट मैटर डाला एनिमल्स का, तो क्या हो जाता है, हमें ईजिली क्या है दोबारा से दोबारा मिल जाता है वो चीज़ें। वैसे ही हमें विंड मिला ईजिली मिल जाते हैं, तो ये रिन्यूएबल है कि जल्दी जल्दी हमें क्या है वो चीज़ें ईजिली मिल रही हैं। ये सब क्या कहलाए जाते हैं, रिन्यूएबल, जो कि जल्दी हमें मिल जाती है। जैसे एक हवा गई, दोबारा से हवा तो रुकेगी नहीं ना, वो हमें रिन्यू रिन्यूएबल रिसोर्स कहलाया जाता है।
रो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स उन्हें बोला जाता है कि जैसे कि हमने कोयला है, हमने पेट्रोल अपनी कार में डलवाया, वो ख़त्म हो गया, अब वो दोबारा लौट के तो नहीं आ सकता। ये क्या कहलाया जाएगा? नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स कहलाया जाएगा। जैसे आप एक टाइम मान लो, आपके पास टाइम क्या नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स है, जो आएगा ही नहीं लौट के, नहीं आ सकता। आपने एक बार यूज़ कर लिया वो दोबारा तो नहीं आएगा। ये क्या कहलाया जाता है? नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स कहलाए जाते हैं। जैसे कोयला और पेट्रोल है, क्या है, जो एनिमल्स और हमारे प्लांट्स होते हैं, मिलियन ऑफ ईयर्स क्या है ज़मीन में दबे रहते हैं, उसके बाद हमें क्या मिलता है? पेट्रोल मिलता है, कोयला मिलता है। फिर क्या हमने उसको यूज़ कर लिया तो फिर दोबारा उसको मिलियन ऑफ ईयर्स लगेंगे बनने में। ये क्या कहलाया जाता है? नॉन रिन्यूएबल, जिसे हम मिलियन ऑफ ईयर्स लगते हैं बनने में। जो एक बार ख़त्म हो गया वो दोबारा नहीं आ सकता। Time and technology may also be factor involve in making a substance resource. जैसे कि आपके पास एक टाइम भी हो और आपके पास टेक्नोलॉजी भी हो, उसे क्या एक अच्छा रिसोर्स बन सकता है। बट कि जैसे कि मेरे पास क्या है, टाइम है, बहुत ज़्यादा है टाइम मेरे पास, मैं आराम से बैठी रहती हूँ खाली, तो क्या है, लेकिन मेरे पास टेक्नोलॉजी नहीं है उस काम के काम को लेकर, तो क्या है वो एक अच्छा रिसोर्स बन सकता है? नहीं बन सकता। इसलिए टाइम एंड टेक्नोलॉजी एक फैक्टर है सब्सटेंस को रिसोर्स बनाने के लिए। रिसोर्स कंजर्वेशन क्या होता है? किसी resources कंजर्वेशन, resources क्या होते हैं? संसाधन। कंजर्वेशन क्या होता है? हम किसी चीज़ को कंजर्व करें, बचा के रखना। Resources को बचा के कैसे रख सकते हैं? जैसे आपको पता है हमारे नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स होते हैं और क्या है, कम हमारे हर जगह तो नहीं मिलते resources, तो इन चीज़ों को हमें ध्यान से यूज़ करना चाहिए जिससे कि हमें फ्यूचर जनरेशन भी वो यूज़ कर सकेगी। जैसे कि हमारे यहाँ पर पेट्रोल के आपको पता है दिन पे दिन क्या दाम बढ़ते जा रहे हैं, तो इसे क्या है, क्यों बढ़ाए जा रहे हैं? क्योंकि इसे क्या है, हम थोड़ा थोड़ा यूज़ करेंगे उस चीज़ों को लेकर, और क्या है हमारी फ्यूचर जनरेशन के लिए वो चीज़ें बच जाएंगी। ये कहलाया जाता है resources कंजर्वेशन। किसी चीज़ को हम ध्यान से यूज़ करें, जो हमें जितना यूज़ है, जैसे वाटर है, एक रिन्यूएबल रिसोर्स है, लेकिन हम उसको ज़्यादा यूज़ करने लग जाए तो नॉन रिन्यूएबल बन जाएंगे ना। जैसे कि आप पानी पी रहे हो, आपको जितना पानी चाहिए, आपकी जो नीड है उसको सेटिस्फाई करो, उतना पानी पी लो, जिससे कि आपको जितना थोड़ा बचेगा आप उसको रख सकते हो ना दोबारा से। ये क्या कहलाया जाता है? Resources कंजर्वेशन। किसी सामान को हम केयरफुली यूज़ करें, किसी संसाधन को केयरफुली यूज़ करें, जो कि क्या है दोबारा से, जो, जैसे कि एक प्लांट है, मैंने एक प्लांट को मैंने काट दिया, फिर दोबारा से मैं, जैसे कि मैंने आग की ज़रूरत है, मैंने वुड को काटा और मैंने आग जला ली, लेकिन उसकी जगह मैंने एक और पेड़ लगा दिया, वो क्या है, वो सब्सटेंस भी रिन्यू हो जाएगा मेरे लिए, सब जो आने वाली फ्यूचर जनरेशन यूज़ कर सकती है, और उसके साथ मेरी भी नीड सेटिस्फाई होगी, मैंने उसको केयरफुली यूज़ किया। इसे ही बोलते हैं resources कंजर्वेशन, कि किसी सामान को ध्यान से यूज़ करना जिससे कि उसको टाइम मिल सके कि वो दोबारा से रिन्यू हो सके, दोबारा से ले सके जन्म।
We should use resource in a such a balanced way that satisfy our need as well conserve them for future. This concept is sustainable development. आप बोलोगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है? एक बहुत इजी होता है, आपको अभी याद हो गया तो आप आने वाली क्लासेस में, आप आने वाली क्लासेस में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएँगे, लेकिन अब आप ये समझ लोगे तो आपके लिए बहुत ईजी होगा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं जैसे कि आप कोई सब्सटेंस यूज़ कर रहे हो लेकिन उसको बिल्कुल ध्यान से यूज़ करो जिससे कि आने वाली पीढ़ी भी उसे यूज़ कर सकती है, उसे ही बोलते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट। जैसे कि मैं पेड़ों को लगातार काटती जा रही हूँ, काटती जा रही हूँ, ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट थोड़ी कहलाया जाएगा। मैंने एक पेड़ काटा, मैंने उसकी जगह दूसरा पेड़ लगाया, भाई अब क्या है, ये मेरी भी नीड सेटिस्फाई हो गई और जो आने वाली पीढ़ी है उसको भी पेड़ मिल जाएँगे। ये कहलाया जाता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट कि किसी चीज़ को हम यूज़ कर रहे हैं लेकिन उसको दे, देख के करें जिससे कि आने वाली पीढ़ी है हमारी वो भी उस चीज़ को यूज़ कर ले, उसे ही बोलते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट कि हमें उसे बैलेंस वे में यूज़ करें और हमारी जो नीड है उसको भी सेटिस्फाई कर सके और जो सामान है वो फ्यूचर जनरेशन के लिए भी बच सके, उसे ही बोलते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट। हमने अब देख लिया सस्टेनेबल डेवलपमेंट होते क्या हैं। अब हम देखते हैं कुछ प्रिंसिपल है जैसे कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट अब हमने पढ़ लिया, मैं क्यों बोली अब पढ़ लिया तो आगे वाली क्लासेस में ईजी होगा, क्योंकि आप अगले आगे वाली जो क्लासेस में पढ़ोगे कि क्या क्या मीटिंग होती है हर साल या हर महीने कि हमें क्यों सामान बचाना है, क्लासेस में रीड करोगे। इसलिए हर एक जो मीटिंग होती है उसमें कुछ गोल बनाए जाते हैं कि हमें ये ये काम करने हैं, जिसमें कि कुछ गोल हैं। आप अब देखो क्या है, फर्स्ट है respect and care for all form of life, कि हमें हर एक जो लाइफ है, नॉन लिविंग है या लिविंग बींग्स है, हर एक की लाइफ की हमें क्या सम्मान और देखभाल करनी चाहिए। ये एक गोल है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का। Improve the quality of human beings, human beings की जो क्वालिटी है उसको इम्प्रूव करना, हमें अपनी अच्छी आदतों को बनाना जिससे कि हम ज़्यादातर हमारे जो प्राकृतिक संसाधन उनका दोहन ना करें। Conserve the earth vital and diversity, जो हमारी भिन्नता में देखने को मिलती है उसको क्या है बना के रखना है। Minimise the depletion of the nature natural resources, हमें जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज वो उनको बिल्कुल कम करना है यूज़ करना। क्यों? क्योंकि आने वाली जो हमारी आने वाली जो पीढ़ी है उसको यूज़ कर सकेगी। वही तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहलाता है कि हमें जो चीज़ें है उसको मिनिमाइज यूज़ करना है नेचुरल रिसोर्सेज को।
Change person attitude and practice toward the environment. हमें अपना जो एटीट्यूड है टूवर्ड द इन्वायरमेंट उसको चेंज करना है, हमें पर्यावरण से अच्छी तरीके से लगाव करके रखना है। Enable communities to care for their own environment. जैसे हमारे अलग अलग समुदाय होते हैं, उनके कुछ ना कुछ रीति रिवाज होते हैं। जैसे पहले वाले लोगों को पता था कि आने वाले समय में क्या होगा, लोग पेड़ों की ज़्यादातर कटिंग करेंगे, इसलिए उन्होंने कुछ कुछ धारणा बना दी है। जैसे कि लोग क्या बोलते हैं, पीपल के पेड़ पे हमें नहीं काटना चाहिए। क्यों नहीं काटना चाहिए? कुछ कुछ भावना बना रखी है, पीपल के पेड़ की पूजा करते हैं। वहीं नीम हमें बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन देता है। पहले वाले लोग बहुत चतुर थे, उन्होंने क्या बोला, नीम के पेड़ से हमें क्या है, हमें बहुत अच्छी चीज़ जैसे दातुन वगैरह करते हैं, ब्रश वगैरह करते हैं। तो उनका मानना था यदि लोग उन्हें काटने लग जाएंगे तो वो क्या है, पूजा करवाने लग जाते थे उन चीज़ों के, पेड़ों पे मूर्तियों की पूजा करवाते थे। क्यों करवाना लगे? क्योंकि क्या है, हम उन चीज़ों को बिल्कुल कम से कम यूज़ करेंगे। जैसे अशोक पेड़ है, हमें ऑक्सीजन ईजी देता है, इसलिए क्या है, हमने उसको पवित्र पेड़ मान लिया है। तो ये क्या है, एक नेचर रिसोर्स क्या है, उन्होंने पिछले जन्म में बना दिया, इसलिए क्या है, हमने अपनी कम्युनिटीज़, हमारे जो समुदाय है उनको सेव करके रखना है इन्वायरमेंट के प्रति। तो ये कुछ गोल है हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट के, जिसे कि सब लोगों को फॉलो करने चाहिए। तो ये चैप्टर आपका यहीं ख़त्म होता है। Thank you for watching. If you like our video then like, share and subscribe my channel.